Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग Laplace Transform के multiply by t property को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ हम लोग इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं ये क्या होता है। तो जैसे मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है एफ ऑफ टी, उसका आप Laplace Transform लेते हैं तो एल ऑफ एफ टी हो गया, वो इक्वल आता है एफ एस के। तो अगर इसी फंक्शन एफ ऑफ टी को अगर टी से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, जैसा कि नाम है multiply by t property, तो अगर हम इसको टी से मल्टीप्लाई करते हैं टी ऑफ एफ टी हो जाएगा। इसका Laplace Transform ले तो डायरेक्ट आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, minus D by D S of F S, मतलब एफ एस को आपको क्या करना है, डिफरेंशिएट कर देना है, बस आपको Laplace Transform पता चल जाएगा। इसी को कहते हैं multiply by t property. चलिए इसको करते हैं प्रूफ। तो हम Laplace Transform की डेफिनेशन से जानते हैं कि एल ऑफ एफ टी से आप लिखिए या फिर एफ एस से लिखिए, ये किसके इक्वल होता है, zero to infinity e to the power minus S T F T D T के इक्वल होता है। ये है Laplace Transform की डेफिनेशन। अब हमें क्या करना है, दोनों साइड में डिफरेंशिएट करना है एस के रिस्पेक्ट में, क्योंकि यही हमें लाना है। तो एस के रिस्पेक्ट में करते हैं तो इधर D by D S of F S हो जाएगा और इधर D by D S of this integral हो जाएगा। ये आपको समझ में आया। अब इसको हम ऐसे ही उतार देंगे और इसका डिफरेंशिएशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे किसका डिफरेंशिएशन होगा, e to the power minus S T का, क्योंकि यहाँ पे एस वेरिएबल है, क्योंकि जिसके रिस्पेक्ट में करना है उसी का डिफरेंशिएशन होगा, बाकी कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा। यहाँ पे एफ टी जो है वो एस के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा। तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, e to the power minus S T का e to the power minus S T, और कांस्टेंट क्या है, टी है, तो माइनस टी आगे आ जाएगा, सिंपल है। और एफ टी डी टी, ये इसका डिफरेंशिएशन हो गया। इसका डिफरेंशिएशन क्या हो गया, minus T e to the power minus S T. अब देखिए यहाँ पे माइनस को आप बाहर ले लीजिए, e to the power minus S T और टी एफ टी इसको लिख दीजिए। ये आपको समझ में आया। अब इसको आप माइनस को इधर ले लीजिए तो minus D by D S of F S हो जाएगा, और इसको आप लिख सकते हैं L of T F T. क्या लिख सकते हैं, एल ऑफ टी, क्योंकि आपका डेफिनेशन मालूम है कि e to the power minus S T होना चाहिए, e to the power minus S T है, और एफ टी के जगह पे यहाँ पे क्या है, टी एफ टी है। क्या है, टी एफ टी। तो इसीलिए यहाँ पे एल ऑफ एफ टी था, यहाँ पे L of T F T हो जाएगा। तो ये है proved of multiply by T property का। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब चलिए इसके क्वेश्चन को देखते हैं सबसे पहले। तो इसका पहला क्वेश्चन है L of T sine two T. तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसमें हमें क्या करना है, सिंपली पहले हमें सबसे पहले साइन टी का निकालना है, L of sine T, sine two T, sorry sine two T. तो देखिए साइन टू टी का क्या होता है, हम लोगों ने पढ़ा था पिछले वीडियो में एलिमेंट्री फार्मूला। तो साइन ए टी का हमने बताया था आपको एलिमेंट्री फार्मूले की मदद से, L of sine A T जो होता है वो होता है A square divided by S square plus A square, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे ए की जगह पे कितना है, टू है, तो इसका क्या हो जाएगा, टू ऊपर, सॉरी ए स्क्वायर नहीं होता, ए होता है, A by S square plus A square. तो ऊपर कितना हो जाएगा, two upon S square plus two का स्क्वायर यानी फोर। ये आ गया आपका L of sine two T. और इसको आपको क्या मान लेना है, एफ एस। क्या मान लेना है, एफ एस। तो देखिए सबसे पहली चीज आपको क्या पता करना है, L of F T is equal to F S. तो यहाँ पे L of F T is equal to F S आ चुका है, L of sine two T is equal to F S आ चुका है ये। अब आपको क्या करना है, multiply by t property लगाना है। तो using या फिर applying multiply by t property, multiply by t property को चलिए अप्लाई करते हैं। तो देखते हैं क्या होता है। तो इसको हम लिखेंगे L of t sine two t इस तरीके से, ये इक्वल होगा minus d by d s of F S. अब देखिए एफ एस आपको पता नहीं करना है, एफ एस तो आप निकाल चुके हैं, ये होता है एफ एस। आप ध्यान से जब समझिए, ये है एफ एस। एफ एस कितना आया है आपका, एफ एस आया है two by s square plus four. कितना आया है, two by s square plus four. अब इसका डिफरेंशिएशन आपको करना है, तो देखिए यहाँ पे माइनस है और टू को आप बाहर ले लीजिए क्योंकि टू कांस्टेंट है, और one by s square plus four का क्या होगा डिफरेंशिएशन, इसका हो जाएगा माइनस वन ऊपर और नीचे हो जाएगा एस स्क्वायर प्लस फोर का होल स्क्वायर। अब इसका फिर से डिफरेंशिएशन होगा तो हो जाएगा टू एस। अब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे four s divided by s square plus four का होल स्क्वायर, इस तरीके से। अब देखिए इसको कैसे किया गया है सॉल्व, इसको आपको समझाना जरूरी है। तो देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका ये है, डिफरेंशिएशन कैसे किया गया। देखिए टू को बाहर ले लिया गया है, d by d s of one by s square plus four, इसका डिफरेंशिएशन करना है हमें। तो देखिए इसको आप कर लीजिए ऊपर, इसको आप ऊपर ले लीजिए तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। इसका डिफरेंशिएशन होता है n x to the power n minus one, यानी कि माइनस वन माइनस वन यानी माइनस टू, तो ये हो जाएगा minus one by s square plus four का होल स्क्वायर हो जाएगा। भाई नीचे जाएगा तो ये माइनस माइनस टू प्लस में हो जाएगा, तो वही चीज़ तो हमने लिखा है minus one by s square plus four का होल स्क्वायर। अब देखिए इसको हमने पूरे को एक्स माना था, तो इसका फर्दर डिफरेंशिएशन होगा तो एस स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू एस हो जाएगा। इस तरीके से डिफरेंशिएशन करना है, बहुत ही सिंपल है ये। तो ये क्वेश्चन आई होप आपको अब समझ में आया होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए जैसे कि मान लीजिए आप टी से मल्टीप्लाई करते हैं, multiply by t property है तो टी से ही मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मान लिया टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया या टी क्यूब से मल्टीप्लाई कर दिया तो हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई, तो उसी के लिए हम लोग यहाँ पे एक जनरल फॉर्मूला को समझते हैं। जैसे ये फॉर्मूला को आपने समझा L of t F t is equal to minus d by d s of F S, तो अगर t to the power n आ गया है तो यहाँ पे minus one to the power n से मल्टीप्लाई हो जाएगा। सिंपल है, बस बस इतना आपको ऐड करना है बस, बाकी तो सब सेम रहेगा। और यहाँ पे एन आ जाएगा पावर में, क्या आ जाएगा डी, यहाँ पे एन एन आ जाएगा। तो देखिए जैसे यहाँ पे टी स्क्वायर है तो टी स्क्वायर के लिए यहाँ पे d two by d s two हो जाएगा। क्या हो जाएगा, d two by d s two, यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर। तो बस चलिए इस फॉर्मूले के हेल्प से हम लोग टी स्क्वायर वाला भी सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है, L of cos A t निकाल लीजिए, यानी कि एफ एस पता चल जाए सबसे पहले आपको। तो कॉस ए टी का फॉर्मूला आपको मालूम होगा क्या होता है, S by s square plus a square, S by s square plus a square, ये फॉर्मूला होता है। अब हम लोग क्या निकालना है, L of t square cos A t, तो ये किसके इक्वल होगा, ये होगा माइनस वन का स्क्वायर, देखिएगा फॉर्मूला देखिएगा यहाँ पे ये, और d two by d s square, और एफ ऑफ एस क्या है, ये है आपका एफ ऑफ एस ये। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, S by s square plus a square, simple है। अब देखिए इसको माइनस वन का स्क्वायर यानी कि प्लस वन हो जाएगा, तो इससे अब हमें नहीं लेना देना, ये प्लस हो गया है। अब देखिए इसको हम लोग लिख सकते हैं डी बाई डी एस और एक बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो डी बाई डी एस हमने लिख दिया और एक बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। तो देखिए इसमें फॉर्मूला हमारा लगेगा डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है, दोनों में वेरिएबल है एस, तो इसमें फॉर्मूला लगेगा डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर, डिफ्रेंशिएशन का रूल आपको मालूम होगा, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर का, डिनोमिनेटर का whole square into denominator इंटू न्यूमरेटर का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा वन, फिर माइनस डिनोमिनेटर का डिफ्रेंशिएशन यानी कि टू एस हो जाएगा, S square plus A square में क्या हो जाएगा टू एस और ए का जीरो हो जाएगा और इंटू एस। इस तरीके से आपको करना रहता है डिफ्रेंशिएशन। तो अभी आपको एक बार डी बाई डी एस यहाँ पे आपको लिखना है, फिर यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे S square plus A square और यहाँ पे माइनस टू एस स्क्वायर, तो हो जाएगा simply A square minus S square. कैसे हो गया देखिए, यहाँ पे टू एस स्क्वायर में से एस स्क्वायर जाएगा तो माइनस एस स्क्वायर आएगा और ए स्क्वायर यहाँ प्लस में बस, और यहाँ पे S square plus A square का होल स्क्वायर आपका इस तरीके से आया। इतना आपको समझ में आया। अब एक बार चलिए और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, यानी कि डी बाई डी एस एक और है, तो अब हम इसको डिफ्रेंशिएट फिर से करना है एक बार, तो हो जाएगा नीचे फिर से डिनोमिनेटर का square, S square plus A square का होल स्क्वायर था तो टू दी पावर फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर। और ऊपर देखिए डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर लिखेंगे पहले, यानी S square plus A square का होल स्क्वायर, ये है आपका डिनोमिनेटर, और इंटू न्यूमरेटर का डिफ्रेंशिएशन मतलब कि ए स्क्वायर का जीरो होता है, माइनस एस स्क्वायर का क्या हो जाएगा माइनस टू एस, ये हो जाएगा। फिर माइनस आपका उसके बाद में हो जाएगा ये न्यूमरेटर इंटू डिनोमिनेटर का डिफ्रेंशिएशन। डिनोमिनेटर क्या है आपका, ये है पूरा S square plus A square का होल स्क्वायर। तो देखिए पहले इसका होगा डिनोमिनेटर का differentiation two A S square plus A square, ये हो गया आपका पहले। फिर एस स्क्वायर का फर्दर होगा, तो एस स्क्वायर का फर्दर होगा कितना हो जाएगा टू एस हो जाएगा। ये आपको समझ में आया। ध्यान से देखिए, हमें डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन यहाँ पे करना है, तो ये समझ लीजिए एक्स की पावर स्क्वायर लिखा है, तो एक्स स्क्वायर का क्या होता है टू एक्स, तो ये एक्स नहीं है तो इसका फिर से करेंगे तो एस स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एस हो जाएगा। ये है इसका डिफरेंशिएशन। अब इसको चलिए और सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए चलिए कुछ कॉमन ले लेते हैं। क्या कॉमन ले लेते हैं, S square plus A square को हम ले लेते हैं कॉमन। तो अब देखते हैं क्या मिलता है हमें S square plus A square को कॉमन लेने के बाद। S square plus A square एक बार मिल जाएगा और यहाँ पे माइनस टू एस, और यहाँ पे क्या मिलता है A square minus S square, और ये S square plus A square common हो चुका है आपका ऑलरेडी। अब यहाँ पे टू टू ज़ा कितना हो जाएगा फोर एस, ये आपका ऊपर आ गया, और नीचे है आपका S square plus A square to the power four. ये अब देखिए ये और एक पावर नीचे कैंसिल हो जाएगा, तो एक पावर नीचे कैंसिल हो गया। अब हमारा ऊपर का पहले देख लेते हैं, तो इससे इसका मल्टीप्लाई होगा कितना आएगा आपका minus two S cube, minus two S cube. इससे इसका होगा कितना आएगा minus two A S square. फिर आपको इससे इसका करना है तो हो जाएगा माइनस फोर ए स्क्वायर और एस, फिर इससे इसका होगा तो ये प्लस हो जाएगा प्लस फोर एस क्यूब, ये हो गया आपका। और नीचे आपका अब क्या बचेगा, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे थ्री कर देगा पावर, एक पावर कैंसिल कर देगा, तो S square plus A square to the power three.
अब देखिए कुछ कॉमन हो रहा है तो कॉमन ले लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग टू एस कॉमन ले सकते हैं, क्योंकि देखिए सब टू से कट रहा है और सब में एस है, तो क्या कॉमन ले सकते हैं, टू एस। तो टू एस को कॉमन लेने के बाद क्या मिलता है, देखिए यहाँ पे मिलेगा minus two S square, sorry minus S square मिलेगा, और यहाँ पे हमको मिल जाएगा minus A S, minus A S मिल जाएगा, और यहाँ पे हमको मिल जाएगा माइनस टू और ए स्क्वायर ये मिल जाएगा। फिर यहाँ पे हमको मिल जाएगा प्लस टू एस स्क्वायर, ये हमको मिल जाएगा ऊपर, और नीचे है S square plus A square का क्यूब। फिर इसको चलिए और सॉल्व करते हैं तो देखते हैं क्या मिलता है। तो टू एस ऊपर है, अब देखिए माइनस एस स्क्वायर और ये टू एस स्क्वायर, तो इसमें से ये जाएगा तो कितना आएगा एस स्क्वायर, और ये है आपका यहाँ पे, यहाँ पे आपका एस ए एस, ए एस होगा, देखिए यहाँ पे माइनस टू ए एस होगा, तो यहाँ पे आपका एस नहीं होगा क्योंकि एस क्या है कॉमन ले रहे हैं, तो यहाँ पे ए है सिर्फ, क्या है ए है, और ये ए स्क्वायर होगा, सॉरी ए स्क्वायर। अब देखिए ये आपका कितना हो जाएगा माइनस थ्री ए स्क्वायर, और नीचे है आपका S square plus A square का क्यूब। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पे फिर से देखिए इसका मल्टीप्लिकेशन जो हमने करना है तो हो जाएगा minus two A square S, फिर इसको हम नीचे यहाँ पे टू एस कॉमन ले लेंगे तो माइनस ए स्क्वायर कॉमन होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे minus two A square minus A square minus three A square, तो ये आपका आंसर हो गया। तो अब चलिए करते हैं question number three. Question number three भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको देखिए आप। यहाँ पे दो रूल लगेंगे, एक लगेगा शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, एक multiply by T property. Shifting property को हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियो में। क्या होता है अगर मैं बता दूं आपको तो देखिए अगर एल ऑफ एफ टी होता है जो, अगर वो एफ एस के इक्वल है, और अगर मान लीजिए L of E to the power A T से हमने मल्टीप्लाई कर दिया किस फंक्शन का, उसी फंक्शन का, तो इसका Laplace Transform जो होगा वो F of S minus A के इक्वल होगा। बस सिंपल आपको घटा देना है ए, बस इस तरीके से निकालना रहता है। तो यहाँ पे दो प्रॉपर्टी लगेंगी, शिफ्टिंग प्रॉपर्टी और multiply by t property. तो सबसे पहले इसको हम सिस्टमेटिक वे में लिखते हैं। पहले हम इसको लिख देते हैं e to the power A T को यहाँ पे लिख देते हैं और टी साइन ए टी, इस तरीके से चलिए लिख देते हैं। ये आपको आई होप दिख रहा होगा L of E to the power A T T sine A T. तो यहाँ पे देखिए आप चाहे multiply by t property पहले लगाइए, चाहे आप शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगाइए। तो हम लोग यहाँ पे multiply by t property सबसे पहले लगाएंगे। T of sine A T आपको दिख रहा है इन दोनों में, क्योंकि यहाँ पे टी से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे multiply by t property पहले लगाते हैं। तो पहले L of sine A T आप निकालिए। L of sine A T किसके इक्वल होगा, आपको मालूम है formula A square divided by S square and plus A square, इसके इक्वल होता है। अब multiply by t property क्या है, multiply by t property है कि आपको डिफ्रेंशिएट करना है एफ एस का। एफ एस का क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, minus D by D S of F S. तो ये है आपका एफ एस अभी फिलहाल के लिए एफ एस, इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना है। तो इसको डिफ्रेंशिएट आपको पहले लिख देना है A by A square S square plus A square, इस तरीके से लिख दीजिए। अब यहाँ पे ए स्क्वायर जो है वो कांस्टेंट है, तो इसको बाहर ले लीजिए और D by D S of one by S square plus A square. अब देखिए माइनस ए स्क्वायर और इसका डिफ्रेंशिएशन जो होगा वो होगा minus one divided by S square plus A square का whole square. बहुत ही सिंपल है, आप कर लेंगे क्योंकि इसी तरीके का डिफरेंशिएशन अभी हम लोगों ने किया है। तो यहाँ पे A square by minus minus plus हो जाएगा, S square plus A square, ये आपका आ गया L of T sine A T, L of T sine A T. इस तरीके से आपको एफ एस का डिफरेंशिएशन करना है बस। और यहाँ पे एक चीज़ देखिए मिस हो गया, क्या मिस हो गया, एस स्क्वायर का हमें फिर से डिफरेंशिएशन करना होगा, तो टू एस हो जाएगा। तो यहाँ पे टू ए स्क्वायर एस, क्या लिखेंगे आप, टू ए स्क्वायर एस। इस तरीके से आपको ध्यान से डिफरेंशिएशन करना है। तो ये आपको क्लियर है, डिफरेंशिएशन इस तरीके से हमें करना है। अब चलिए करते हैं L of e to the power A T T sine A T, यानी पूरे का निकालते हैं। तो पूरे का कैसे निकलेगा, देखिए एल ऑफ टी हमको इस तरीके से लिखना चाहिए, बल्कि L of e to the power A T T sine A T. देखिए अब हम लोग यहाँ पे शिफ्टिंग प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे, शिफ्टिंग प्रॉपर्टी। तो शिफ्टिंग प्रॉपर्टी की मदद से F of S minus A हो जाएगा, यानी कि जहाँ जहाँ एस है वहाँ वहाँ माइनस ए हो जाएगा। तो two A square S minus A यानी कि एस माइनस ए लिख देंगे, और नीचे भी क्या हो जाएगा आपका एस माइनस ए का square and plus A square, बस। तो two A square S minus A और नीचे अब देखिए क्या होगा आपका S A square plus B square. तो यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर यानी ए स्क्वायर होगा, ए स्क्वायर ए स्क्वायर यानी कि टू ए स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस टू ए बी यानी कि माइनस टू ए एस, ये आपका आंसर हो गया। इस तरीके से आपको करना है, ध्यान से करिएगा। शिफ्टिंग प्रॉपर्टी और मल्टीप्लाई बाई टी प्रॉपर्टी दोनों को अप्लाई किया गया है। यहाँ पे आपने multiply by T property apply किया है, मल्टीप्लाई बाई टी प्रॉपर्टी, और यहाँ से आपने शिफ्टिंग प्रॉपर्टी को अप्लाई किया है। तो अगर आपको इसमें डाउट आ रहा है तो आप लोग पिछला वीडियो जरूर देखिएगा शिफ्टिंग प्रॉपर्टी का। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.